नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 18 October 2024 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर, वार के स्वामी दैत्य गुरु को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के panchang की। आज शुक्रवार है, कार्तिक मास कृष्ण पक्ष की आज प्रतिपदा तिथि है, जो दोपहर एक बजकर के पंद्रह मिनट तक है और इसके पश्चात द्वितीया है। अश्विनी नक्षत्र दोपहर एक बजकर के छब्बीस मिनट तक और इसके पश्चात भरणी नक्षत्र है। वज्र योग कौलव करण है। बात हुई panchang की। चंद्रमा आज मेष राशि में रहेंगे और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के बीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के छह मिनट तक का होगा। वहीं राहुकाल प्रातः साढ़े दस बजे से दोपहर बारह बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहु काल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। प्रिय दर्शकों, आज सूर्योदय से दोपहर एक बजकर के छब्बीस मिनट तक सर्वार्थ सिद्धि योग है। आप जानते हैं इस योग का महत्व। कोई भी कार्य सर्वार्थ सिद्धि योग में प्रारंभ किया जाए, वो कार्य शीघ्र ही सिद्धि प्रदायक होता है। अद्भुत हैं आप। जानते हैं क्यों? क्योंकि आप किसी पर भी हावी हो सकते हैं। सही हो या गलत, अपनी बात सामने वाले को मानने के लिए जबरन नहीं, बेहद चतुराई से बाध्य कर देते हैं आप। सामने वाला लाख सही बोल रहा हो, लाख चतुर हो, पर आपके सामने तो वो पानी ही भरने लगता है।
अगर इन छह अद्भुत योगों में से कोई भी एक योग आपकी कुंडली में है तो यूं समझ लीजिए कि आप सदैव सामने वाले पर हावी रहेंगे। दिव्य महाप्रयोग आज का बड़ा ही दिव्य अद्भुत ज्ञानवर्धक है। दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। चंद्रमा मेष राशि में संचरण कर रहे हैं तो वहीं गुरु वक्र अवस्था में वृषभ में, मंगल मिथुन में है, केतु कन्या में, सूर्य और बुध युति बनाकर तुला राशि में संचरण कर रहे हैं, शुक्र का संचरण वृश्चिक में है, शनिदेव वक्र अवस्था में कुंभ में, राहु मीन में। शनिदेव की तीसरी दृष्टि चंद्रमा पर है। ये चंद्रमा दिन के पूर्वार्ध और दिन के उत्तरार्ध दोनों में, दिन के पूर्वार्ध कहिए एक बजकर के छब्बीस मिनट तक केतु और इसके पश्चात फिर शुक्र के नक्षत्र में होंगे। अब देखा जाए तो आज शुक्रवार का दिन है, सौम्यवार है। कैसा रहने वाला है यह दिन आज का आपके लिए? कौन सी राशियां हैं जिनके लिए दिन का पूर्वार्ध श्रेष्ठ है और कौन सी राशियां हैं जिनके लिए दिन का उत्तरार्ध श्रेष्ठ है और कौन सी राशियां हैं जिनके लिए पूरा दिन ही श्रेष्ठ है? कौन सी राशियां हैं जिन्हें अपने सभी नए कार्य आज प्रारंभ कर लेने चाहिए और कौन सी राशियां हैं जिन्हें अपने नए कार्य प्रारंभ करने से आज बचना चाहिए? मेष से लेकर मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए किस ग्रह के विशेष प्रभाव में रहने वाले हैं आप? कौन सा वो स्नान है, कौन सा वो दान, कौन सा वो उपाय है जिसे करके आप आज इस दिन को श्रेष्ठ बना सकते हैं? इन सभी विषयों पर चर्चा आगे हम राशिफल में करेंगे। तो ये है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया है, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है। यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं मुहूर्त की। 23 अक्टूबर दिन बुधवार, भद्रा भद्रा व्याप्ति के कारण उस दिन कोई और मुहूर्त नहीं है। दिव्य महाप्रयोग की ओर लेकर के अब आपको मैं चलता हूं। उससे पूर्व वो जानकारी दे दूं जो आपके लिए बेहद आवश्यक है। दिव्य महाप्रयोग तो आवश्यक है ही, लेकिन इस दिव्य महाप्रयोग से भी यदि कोई ज्यादा चीज आवश्यक है वो है ये लिंक। इस लिंक को क्लिक करिए और इस लिंक के सभी नए पुराने वीडियोज, लगभग 400 के करीब इसमें वीडियो हैं। इस प्लेलिस्ट में ओनली एस्ट्रोलॉजी नाम का ये प्लेलिस्ट है और इसके सभी नए पुराने वीडियोज एक एक करके देखिए और ज्योतिष में आपकी वो गहरी रुचि जागृत होगी, ज्योतिष में वो आपको आनंद मिलने लगेगा कि आप बाकी व्यर्थ की चीज़ों को देखने की जगह फिर ज्योतिष को ही देखने लगेंगे, ज्योतिष को ही समझने लगेंगे। तब आपको समझ में आएगा कि ऋषियों की हमारी ये अद्भुत, ये जो देन है, ये जो विद्या है, क्या अद्भुत है, ये सब कुछ कैसे पता चल जाता है। तो ज्योतिष को आप सीखिए, समझिए, इसमें ये प्लेलिस्ट आपके लिए बेहद सहयोगी है। चलिए चलते हैं आज के उस अद्भुत दिव्य महाप्रयोग की ओर। प्रिय दर्शकों, आपने बहुत से ऐसे लोगों को देखा होगा, बहुत से लोगों को आप ऐसे जानते हो, हो सकता है आप भी उन्हीं में से एक हों कि सामने वाले को बाध्य कर देते हैं ये न कि न प्रकारेण। क्योंकि देखिए, बाध्य करना ये संभव है, सामने वाला क्या बोलने वाला है, किस तरह से वो सोच रहा है, क्या सोच रहा है, अब अगला पॉइंट उसका क्या होगा। अगर पहले ही हम इस चीज को भांप लें तो ये आसान है कि हम सामने वाले को अपनी, क्योंकि हम उसके हिसाब से रणनीति तैयार कर लेंगे, उस हिसाब से सामने वाले को अपनी बात मानने के लिए बाध्य कर लेना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। अगर आप बहुत से लोगों से मिलते हैं, आपका कोई ऐसा काम है जिसे मार्केटिंग फील्ड से आप जुड़े हुए हैं, तो आप दिन भर अगर लोगों से मिलते हैं तो आपकी कुंडली में ये योग हो व न हो, ये गुण आपके अंदर आ जाता है, क्योंकि आप जानते हैं कि अगला पॉइंट सामने वाला क्या उठाएगा। भाई दिन भर आप लोगों से अपना एक प्रोडक्ट लेकर के जा रहे हैं बेचने के लिए, अब 100 में से कम से कम 60 लोग तो एक जैसा ही सवाल रखेंगे। अब उनके मन में जो सवाल उत्पन्न होगा वो पहले ही आप भांप जाएंगे, तो सीधी सी बात उन पर हावी हो जाएंगे तुरंत, क्योंकि सामने वाला पूछा नहीं कि उससे पहले आपका जवाब और कसा हुआ जवाब तैयार है। लेकिन जन्म कुंडली के कुछ ऐसे योग भी हैं जो इस बात की ओर इशारा करते हैं कि ऐसा जातक सामने कोई भी खड़ा क्यों न हो, बाध्य कर देगा, भाई जो मैं कह रहा हूं आप मान जाओ। कैसे बनता है यह योग? प्रिय दर्शकों, पहला सूत्र कहता है कि जन्म कुंडली के तीसरे भाव में बुध और राहु की युति हो और इस युति पर चंद्रमा की यदि दृष्टि पड़ जाए तो ऐसे जातक मानसिक शक्ति और संवाद कौशल से, अब यहां बहुत ध्यान से समझिएगा, यह बात बिल्कुल आप नहीं उठा सकते हैं और नहीं पूछ सकते हैं कि यहां चंद्र ग्रहण की स्थिति बनेगी, बिल्कुल बनेगी, चंद्रकेतु की युति के चलते जातक मानसिक अशांत होगा। लेकिन ऐसा जातक संवाद कौशल से अपने वार्तालाप के दम पर किसी पर भी हावी होने की अद्वितीय क्षमता रखता होगा। ऐसा जातक तर्क, विश्लेषण और तात्कालिक प्रक्रियाओं में जबरदस्त माहिर होगा। जन्म कुंडली के पंचम भाव में सूर्य और मंगल की युति हो और इस युति पर यदि गुरु की दृष्टि पड़ जाए तो ऐसा जातक झूठ को भी कुछ इस दृढ़ता के साथ बोलेगा कि सामने वाला खुद संशय में पड़ जाएगा कि कहीं यही तो सही नहीं कह रहा है। सूर्य मंगल की स्थिति को आप जानते हैं, यह पराक्रम योग है एक तरह से, और गुरु की दृष्टि पड़ जाए तो ऐसा जातक अगर झूठ भी बोलेगा तो इस कदर निडर होकर के बोलेगा कि सत्य भी शर्मा जाए। तो यह योग जातक को आत्मविश्वास से भरपूर संवाद की क्षमता प्रदान करता है, जिसके चलते वो दूसरों पर अपनी बात को मजबूती से थोप देते हैं। जी हां, थोप देते हैं। दसम भाव में चंद्रमा और बुध की युति हो और इस पर राहु की दृष्टि पड़ जाए, ऐसा जातक हर जगह तो नहीं, लेकिन कार्यक्षेत्र में उसके साथ परेशानियां जरूर आएंगी, लेकिन अपने पेशे में अद्वितीय विचार और नियंत्रण शक्ति वाला होगा। ऐसा जातक अपने वरिष्ठ हो, सहकर्मी हो, मानसिक रूप से उन पर हावी रहेगा। आप कई बार ऐसे लोगों को देखे होंगे, कई बार मैं ऐसे लोगों से मिलता हूं, कहते हैं कि बॉस मैं हूं सर, लेकिन ऐसा एक बंदा है जो कुछ इस कदर परेशान करता है, वो जो कहता है मुझे करना पड़ता है। तो ऐसा होता है, बिल्कुल होता है। वो मानसिक रूप से सब पर हावी रहेगा। उसका वो भले नेतृत्व न करता हो, लेकिन उसका दबदबा वहां ऐसा होगा जैसे लगेगा कि नेतृत्व करता यही है, टीम लीडर यही है। नवम भाव में शनि और राहु की युति हो और इस युति पर यदि देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि पड़ जाए तो ऐसा जातक अपने विचारों और सिद्धांतों पर गहरा नियंत्रण रखेगा। इस वाले सूत्र को जरा समझना होगा, ये ये न के न प्रकारेण नहीं है। इस वाले सिद्धांत में शनिदेव नवमस्थ हैं, गुरु से दृष्टि हुए महाभाग्यवान योग भी है। ऐसा जातक जो भी बोलेगा ऐसी कोई बात नहीं बोलेगा, कुतर्क और तर्क हर तरह से आपको बाध्य नहीं करेगा। वो जो भी बोलेगा वो गहरी गहरी पकड़ रखता होगा उस विषय पर और तब वो बोलेगा। ऐसा जातक दार्शनिक हो सकता है, धार्मिक किसी विषय पर वार्ता करने वाला हो सकता है। आप लोग पता नहीं जानते हैं कि नहीं, लेकिन हमारे यहाँ वाराणसी में शास्त्रार्थ करने वाले होते हैं जो संस्कृत के विषयों पर शास्त्रार्थ करते हैं। तो वो ऐसा नहीं कि कुछ भी रखेंगे, वो सिर्फ वहां पर मंच होता है, वहां पर वही बोल सकते हैं जो शास्त्रीय तर्क हो, शास्त्र से इतर आप नहीं बोल सकते हैं। तो ऐसे लोग अपना तर्क रखते हैं और सामने वाले को बाध्य कर देते हैं कि जो मैं कहूं वो मानना पड़ेगा। जन्म कुंडली के बारहवें भाव में शुक्र और केतु की युति हो और ऐसे शुक्र केतु की युति पर यदि गुरु की दृष्टि पड़ जाए तो भी ऐसा जातक संवाद में कुशल होता है। उस मानसिक रूप से वो इतनी गहराई लिए हुए होता है कि सामने वाला उसके विषय में तो नहीं जान पाएगा। ध्यान से सुनिएगा, उसकी बातें कुछ इस कदर गोपनीय होंगी। यह भी एक बहुत बड़ा गह, एक बड़ा गहरा कला है। जैसे मैंने कहा कि मार्केटिंग फील्ड के बंदे की मैंने एक चर्चा की कि वो जिससे भी मिले, दस लोगों से, बीस लोगों से, पचास लोगों से मिलते मिलते उसको इतना पता चल जाता है कि अब अगला प्रश्न आपका क्या होगा। लेकिन जरा सोच के देखिए कि सामने वाले ने प्रश्न ही कुछ ऐसा किया जिसकी आपने कल्पना ही न की थी। जरा समझिए, आप खुद महारथी हैं, आप किसी के मन को भांप लेते हैं, लेकिन सामने वाले ने प्रश्न ही बिल्कुल पलट दिया, ऐसा प्रश्न किया जिसका कि आपने सोचा ही ना हो, या शायद सौ में से कोई एक करता हो। तो जब सौ में से कोई एक प्रश्न करता है तो ऐसे प्रश्न की तैयारी नहीं होती है।
और कमाल देखिए कि शुक्र केतु की युति वाला जातक अगर गुरु से दृष्टि ये युति है तो ऐसा जातक दूसरे के मन के, दूसरे के विचार को के को दूसरे के अवचेतन मन में जो विचार उत्पन्न हो रहा है उसको नियंत्रण कर लेता है, यानी उसके विचार को समझ लेगा और अपने विचार को अंदर दबा लेगा, यानी आप समझ ही नहीं पाएंगे क्या बोलने वाला है, क्या करने वाला है। एक और आपको उपाय बताता हूं, एक और सूत्र बताता हूं, और उपाय तो क्या कमाल का आपको उपाय बताने वाला हूं उसे भी आप सुनिएगा। प्रिय दर्शकों, लग्न में यदि शनिदेव और बुध की युति हो, लग्न में शनि और बुध की युति, अब इस युति की अपनी कमियां हैं, नपुंसक योग मैंने इसको बताया हुआ है, और राहु की दृष्टि पड़े, ये और कई मामलों में परेशानी, जातक को थोड़ा बेचैन भी कर देता है, मानसिक रूप से परेशान भी कर देता है। लेकिन कमाल की बात है कि ऐसे लोग भी अपने आसपास के लोगों पर हावी हो जाते हैं, सामने वाले के सोचने समझने तक की दिशा बदल देते हैं। अब जरा ध्यान से सुनिएगा, इस वाले सिद्धांत में भी थोड़ा अंतर है। देखिए, मैंने आपके सम्मुख छह सूत्र रखे, छह सिद्धांत रखे, लेकिन सारे सिद्धांत एक जैसे नहीं हैं। अब इसी सिद्धांत को लीजिए, इस वाले सिद्धांत के लोग बहुत लंबे समय तक ये काम नहीं कर पाते हैं। शुरुआत में वो हौवा बना देते हैं, ऐसा माहौल क्रिएट कर देते हैं। शास्त्र तो ये कहता है कि हम आए दिन समाचार न्यूज में नहीं सुनते हैं कि बड़ी बड़ी पार्टियों में फलाना कौन था, अभी जेल में गया है क्या भाई, तो बड़ी बड़ी पार्टियों में इसको देखा जाता था। उससे मिलिए तो पता चले कि उसके पास था कुछ नहीं, लेकिन बड़ी बड़ी पार्टियों में हीरोइनों पर बड़े बड़े खर्च वो कर रहा था। तो वो थोड़े समय के लिए ऐसे लोग उभर जाते हैं, ये शनि बुध की युति, राहु की दृष्टि, और थोड़े समय में ही प्रभाव जमा लेते हैं, सामने वाले को अपने वश में कर लेंगे, अब उनके विचार पर हावी हो जाते हैं। लेकिन ये लंबे समय तक नहीं चल पाता, ये लंबे समय के लिए नहीं है। इस योग का प्रभाव क्षणिक ही है, या यूं समझ लीजिए कि अल्पकाल के लिए है। इसमें सर्वश्रेष्ठ जो सूत्र है वो नवम वाला है, शनि राहु की युति पर गुरु की दृष्टि। ये सिद्धांत कहता है कि जिनकी कुंडली में है वो ऐसे नहीं, तर्क कुतर्क नहीं, जो बोलेंगे उस पर उनकी पकड़ होगी, उस सिद्धांत को वो गहराई से जानते होंगे और उसी पर उनका तर्क होगा। अब आपको मैं एक बहुत अद्भुत कमाल का उपाय बताता हूं। ये योग आपकी कुंडली में है तो अच्छी बात है, आप तब भी ये उपाय करिए। और ये योग आपकी कुंडली में नहीं है फिर भी कौन ऐसा होगा जो ये न चाहता हो कि सामने वाले के ऊपर मेरा दबदबा हो जाए। प्रिय दर्शकों, ताटक साधना के बारे में कई बार मैंने आपको बताया है, दिया जला करके उस दिए को देखना, लेकिन उसका भी एक अद्भुत आपको उपाय बताने जा रहा हूं, जरा उसको उपाय को समझिए। आप कोई भी एक ऐसा जगह अपने घर का चुनिए जो एकांत हो, शांत हो। हो सकता है आपका पूजन स्थल हो सकता है, हो सकता है कोई ऐसा स्थल हो जहां लोग न आए जाएं, और यहां पर आपको कम से कम 10 से 15 मिनट मिलना चाहिए। एक आईना ले लीजिए, इतना कि आप उसमें आसानी से बैठे तो आपका चेहरा दिखाई पड़े ऐसा।
और आईने को दीवार से टिका करके या कैसे भी खड़ा करके रख दीजिए और ठीक आईने के सामने बैठ जाइए और अपने आईना और अपने बीच एक घी का दिया जला लीजिए। मिट्टी में या किसी भी चीज में एक घी का दिया जला लीजिए। त्राटक साधना में घी दिए को ही देखना होता है। अब कमाल से सुनिएगा मेरे सूत्र को, उपाय को। दिया जला करके बीच में रख लिया। आपको दिए की लौ को यहां नहीं देखना है, आपको दिए की लौ को आईने में देखना है। दिए की लौ को सीधा नहीं देखना है, आप आईने में देखिए दिए की लौ को। अब उसमें एक एक्स्ट्रा चमक जागृत होगी, लेकिन उसी पर आपको ध्यान केंद्रित करना है। प्रिय दर्शकों, ये उपाय कोई भी कर सकता है। इस उपाय को अगर सही से किया जाए तो जो लोग बहुत मानसिक रूप से पीड़ित हैं, मानसिक रूप से परेशान हैं, उन पर भी ये उपाय बहुत कारगर सिद्ध होता है। और जो लोग अपने मानसिक चेतना को जागृत करना चाहते हैं कुछ इस कदर कि सामने वाले के मन में क्या चल रहा है, वो ये भांपा जा सकता है। तो आप ये उपाय अगर करके देखें तो आपको इस चमत्कार, इसका चमत्कार मिल जाएगा कुछ ही दिनों में। अब कम से कम 10 से 15 मिनट आपको बैठना पड़ेगा रोजाना। 10 से 15 दिन करते करते आपको पहले तो मन के ऊपर, खुद के मन के ऊपर नियंत्रण देखिए। आप तब तक सामने वाले के मन पर नियंत्रण नहीं कर सकते हैं जब तक खुद के मन पर नियंत्रण ना कर पाए। अब सवाल ये उठता है कि क्या कोई ऐसा भी है जो खुद के मन पर नियंत्रण कर पाए? जवाब है ना। लेकिन एकदम से मन पर नियंत्रण तो करना मुश्किल है, वो होगा ही नहीं। वो केवल और केवल जो एक तरह से साधक वर्ग है उन्हीं के पास ये क्षमता है, बाकी आम लोगों के लिए ये क्षमता नहीं है। फिर भी अगर हम 100 सीढ़ी में से 2 सीढ़ी भी चढ़ जाएं, एक सीढ़ी भी चढ़ जाएं, उतने में चमत्कार दिखने लगेगा। एक सीढ़ी काफी है, 99 सीढ़ी भूल जाइए, एक से 2 सीढ़ी चढ़ते चढ़ते आपको चमत्कार दिखने लगेगा। यानी आप 15 मिनट 10 मिनट के लिए भी मन को एकाग्र कर पाए उस आईने में दिए पर, दिए की लौ पर, यह काफी है। 99 सीढ़ी भूल जाइए, इतने में आपको चमत्कार दिख जाएगा। मैं दावा करता हूं, आप आजमा के देखिए। चलिए चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके राशि पर ही आपके संचरण कर रहे हैं और ये चंद्रमा क्रमशः शुक्र, केतु और फिर शुक्र के नक्षत्र में होंगे। दोपहर के पश्चात शुक्र के नक्षत्र में। आप पितरों का ध्यान करिए। आज हो सके तो पितरों के नाम से ब्राह्मण को कुछ द्रव्य दक्षिणा जाकर के दान कराइए, अथवा गुड़ का दान करना भी ब्राह्मण को आज पितरों के नाम पर आपके लिए फायदेमंद होगा। समाज में मान सम्मान पहचान में आपकी वृद्धि होगी। मार्ग बाधित था, मार्ग बंद था, खुल नहीं रहा था, मार्ग खुलेगा, कोई अच्छी सूचना मिलेगी, कुछ अच्छे बदलाव मिल होंगे। और एक बात सबसे जरूरी कि जो भी होगा सब आपकी इच्छा के अनुरूप होगा। खर्च पर अपने नियंत्रण रखिएगा और विवाद तनाव को अपने आप से दूर रखने का प्रयत्न करेगा। आपकी अपनी जिम्मेदारियां जो भी उनको आप पूरा कर लेंगे। व्यापारियों के लिए बढ़िया दिखा रहा है दिन। महत्वपूर्ण किसी व्यक्ति से मुलाकात करनी है, मीटिंग करनी है, उसके लिए दिन बढ़िया है। बाकी गोचर कुंडली की स्थिति को देखें तो चंद्रमा का आपकी राशि पर होना ठीक है और कोई चिंता परेशानी बेचैनी थी वो सब दूर होगी, काम में मन लगेगा। दूसरों के लड़ाई झगड़े में आपको नहीं पड़ना, नहीं तो दिन खराब हो जाएगा। दिन का पूर्वार्ध ज्यादा अच्छा है उत्तरार्ध की अपेक्षा। जीवन साथी की भावनाओं का सम्मान करिए। विद्यार्थियों को कोई अच्छी सूचना मिलने वाली है और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो कोई परेशानी तो नहीं है, फिर भी मौसमी बीमारियों से सचेत रहिएगा। लकी अंक दो, लकी कलर पीला है। निवेश आप करिए। वृषभ के जातकों की बात कर लें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज बारहवें में है। आज किसी भी सिद्ध संत की समाधि पर जाकर के दर्शन करिए अथवा अपने इष्ट देवता के मंदिर में जाकर के दर्शन करिए, इससे आपको फायदा मिलेगा। आप चाहें तो इष्ट देवता पर थोड़ा पंचामृत अर्पित करिए, इससे और ज्यादा फायदा मिलेगा। कोई चिंता परेशानी थी वो दूर होगी, कोई ऐसी सूचना मिलेगी जो कि आपको एक्टिव कर देगी। कोई बड़ा फैसला भी करना है तो कर सकते हैं। यात्रा ना करें, कर रहे हैं तो सावधानी के साथ। जोखिम भरा कोई कार्य मत करिए। लेन देन का काम आज आपको नहीं करना चाहिए। जहां तक हो सके शांत रहने का प्रयत्न करिए। वैसे दिन बीतेगा आनंद के साथ ही, चिंता की कोई आवश्यकता नहीं। किसी पुराने परिचित से मुलाकात होगी, किसी पुराने रोग से मुक्ति मिलेगी और कर्ज इत्यादि से भी जूझ रहे थे तो मुक्ति का मार्ग आपको मिल जाएगा। पुनः दोहरा देता हूं, लेन देन जिससे संबंधित कार्य आज आपको नहीं करना। दाम्पत्य जीवन सुखमय दिखाई पड़ रहा है, जीवन साथी का साथ मिलेगा। प्रेमियों के लिए दिन अच्छा है और विद्यार्थियों की बात करूं तो बहुत अच्छा नहीं है दिन। किसी भी फील्ड के आप विद्यार्थी हैं, मन पढ़ाई में नहीं लगेगा, इधर उधर की चीजों में ही समय जाने वाला है। लकी अंक आपके लिए आज एक है और लकी कलर आपके लिए आज हरा है। निवेश आप करें। मिथुन के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से लाभ में है। दिन का पूर्वार्ध और दिन का उत्तरार्ध दोनों अच्छा है। आज अपने कुल देवी के नाम से घी का दिया प्रज्वलित करिएगा और हो सके तो शिव मंदिर में भी जाकर के घी का दिया जलाइएगा या एक ही दिया घी शिव मंदिर में ही जला करके आ जाइए। समस्या का समाधान आपको मिल जाएगा, भाग्य का साथ मिलने लगेगा। स्वास्थ्य से संबंधित कोई परेशानी थी वो दूर होगी, किस्मत के दरवाजे खुल जाएंगे, कोई बड़ा अवसर आपको मिलेगा और बाकी वक्त पर आपको मदद भी मिल जाएगी। व्यापारियों की बात करूं तो व्यवसायिक दृष्टिकोण से दिन अच्छा है। कोई बड़ा परिवर्तन करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं। लेन देन से संबंधित कार्यों को करने के लिए भी दिन अच्छा है और व्यापार से संबंधित कोई बड़ा महत्वपूर्ण फैसला करना है तो आज आप करिए, सकारात्मक परिणाम लेकर के आ रहा है दिन। राजनीतिज्ञों के लिए दिन बहुत अच्छा है। खर्च पर नियंत्रण रखिएगा, वाहन सावधानी के साथ चलाइएगा।
और दूसरे के झगड़े में नहीं पड़ना। पुरानी दुश्मनी को आज भूल करके आगे बढ़ना है। आज के दिन का सिर्फ लाभ उठाइए। दाम्पत्य जीवन आपका सुखमय दिख रहा है, वहां खुशहाली दिखाई पड़ रही है। विद्यार्थियों के लिए भी दिन अच्छा है और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में भी कोई विशेष परेशानी नहीं है। पुराना रोग इत्यादि था उससे आपको राहत मिलेगी। लकी अंक एक, लकी कलर ब्राउन है। निवेश करिए। कर्क के जातकों की बात करें तो दिन का पूर्वार्ध हो या दिन का उत्तरार्ध, दोनों ही ठीक है। आज देवी के मंदिर में जाकर के उनका दर्शन करिए, गुलाब जल या इत्र की शीशी दान कराइए और स्वयं सफेद रंग का वस्त्र धारण करिए, इत्र का इस्तेमाल करिए, दिन फायदेमंद हो जाएगा। बाकी कार्यक्षेत्र में लंबे समय से रुके हुए जितने भी काम थे उन्हें पूरा करने का प्रयत्न करिए। कहीं पैसा लंबे समय से फंसा हुआ था उसे प्राप्त करने के लिए शांति से जो आपसे प्रयत्न हो सके वो करिए और सबकी बात को गंभीरता से सुनिए और कोशिश लगातार करिए। नौकरी पेशा व्यापारी वर्ग दोनों के लिए दिन अच्छा है। पार्ट टाइम जॉब के लिए प्रयासरत हैं तो सफलता मिलेगी। स्वास्थ्य में यदि कोई चिंता थी अथवा कार्यक्षेत्र में उच्चाधिकारी नाराज थे तो उन्हें मनाने के लिए, उनको ठीक करने के लिए, निराशा की स्थिति को दूर करने के लिए दिन ठीक दिख रहा है। अपने काम पर ध्यान दीजिएगा, चुगली किसी की मत करिएगा। घर का वातावरण भी यदि तनावपूर्ण था तो उस पर भी आज आपका नियंत्रण हो जाएगा, तनाव दूर होगा। विद्यार्थियों की बात करूं तो आज का दिन अच्छा रहने वाला है और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में कोई परेशानी तो नहीं है। हाँ, श्वास जन्य रोग से अगर ग्रसित हैं आप तो आपको अपना ध्यान देना चाहिए। लकी अंक आपके लिए आज नौ, लकी कलर आपके लिए आज केसरिया है और निवेश आप करिए। सिंह के जातकों की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा का राशि से नवम में होना, क्रमशः केतु और फिर शुक्र के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है। आज एक चुटकी सफेद नमक अपने सर से क्लॉकवाइज घुमा करके किसी पौधे की जड़ में डाल दीजिएगा। बस इतने से उपाय से आपका दिन श्रेष्ठ हो जाएगा। भविष्य को लेकर के कोई चिंता थी तो वो चिंता दूर होगी। उच्चाधिकारियों से बातचीत करने के लिए दिन अच्छा है। कोई नया कार्य प्रारंभ करने के लिए दिन अच्छा है। किसी से मुलाकात, मीटिंग, बहुत बढ़िया है दिन। बाकी आज जहां भी रहेंगे परिस्थितियों पर आपकी पकड़ बनी रहेगी। कोई बड़ा परिवर्तन करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं, दिन शुभ है। व्यवसायियों की यदि बात करूं तो व्यवसायिक दृष्टिकोण से भी आज का दिन बढ़िया है। उधार लेन देन से संबंधित भी कार्य आज कर सकते हैं, पर किसी पर आंख बंद करके भरोसा नहीं करना है, जल्दबाजी में कोई काम नहीं करना है। वाहन बहुत सावधानी के साथ चलाइएगा। प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से देखें तो बढ़िया है, प्रेमी से मन की बात कर सकते हैं। विद्यार्थियों के लिए भी दिन ठीक दिख रहा है। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में पुराना रोग, इससे आज आपको मुक्ति मिलेगी। लकी अंक आठ, लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। निवेश आप करिए। बात कन्या की कर लेते हैं। कन्या के जातकों के लिए भी दिन अच्छा है। दिन का पूर्वार्ध भी अच्छा है, दिन का उत्तरार्ध भी ठीक है। दिन के पूर्वार्ध को अच्छा बनाए रखने के लिए मध्यमा उंगली से काजल का टीका अपने नाभि के पास स्नान से पूर्व लगाइए, इसके पश्चात स्नान कर लीजिएगा। आर्थिक दृष्टिकोण से आपको राहत मिलेगी।
धन को लेकर के चिंतित थे तो उससे मुक्ति मिलेगी। मित्र की सहायता से आपका काम बनेगा। पुराने मित्र से मुलाकात होगी और कोई लंबे समय से रुका हुआ काम था वो काम बनेगा। कोई ऐसी डील आज आपको मिलने वाली है जो कि आपके मन को संतुष्टि दे। जो भी काम करिएगा योजनाबद्ध ढंग से करिएगा। हो सके तो किसी समझदार व्यक्ति से राय मशवरा करके करिएगा। घर की मरम्मत करनी हो, कोई बड़ा परिवर्तन करना हो, कर सकते हैं, बस सावधानी जरूरी है। स्वास्थ्य में थोड़ी परेशानी महसूस होगी। आज क्रोध भी आएगा और सबसे बड़ी बात क्या है कि क्रोध आपको घर के सदस्यों पर आएगा, ये ठीक नहीं है। इसके चलते हो सकता है संबंध में परेशानी आ जाए, माता पिता के साथ आ जाए, जीवन साथी के साथ आ जाए, संतान के साथ आ जाए, तो क्रोध पर नियंत्रण आपको रखना होगा। बाकी विद्यार्थियों के लिए समय थोड़ा नकारात्मक है और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो कमर दर्द की शिकायत आज आपको होगी। लकी अंक दो, लकी कलर पीला, निवेश जानकार की राय से करिए। तुला के जातकों की बात करें तो दिन बढ़िया रहने वाला है। आज लाल मिर्च का नौ दाना निकाल लीजिए और उसे भुवन भास्कर को अर्घ्य स्वरूप अर्पित करिए, इससे आपको फायदा मिलेगा। सफेद रंग के वस्त्र को धारण करना भी आज आपके लिए फायदेमंद होगा। जो भी जरूरी काम है आपके पूर्ण होंगे। जीवन साथी से पर्याप्त सहयोग मिलेगा। धन संबंधी चिंता थी तो वो चिंता दूर होगी और लंबे समय से रुका हुआ काम बनेगा। आर्थिक स्थिति भी आज आपकी मजबूत ही दिखाई पड़ रही है। बाकी कार्यक्षेत्र में कहीं कोई दिक्कत नहीं है। कोई पुराना विवाद या परेशानी थी वो खत्म होने वाली है। व्यापारियों को व्यापार में सफलता मिलेगा, लाभ मिलेगा। किसी तरह के कानूनी अड़चन से जूझ रहे थे तो उससे मुक्ति मिलेगी। कोई कार्य कर रहे हैं, किसी नतीजे पर पहुंचना है, जल्दबाजी नहीं करनी है। कोई फैसला लेना है, जल्दबाजी नहीं करनी है। जीवन साथी का साथ मिलने वाला है, जीवन साथी के साथ प्यार मिलेगा, रिश्ते में गहराई आएगी। प्रेम संबंध के मामले में भी दिन ठीक है। और विद्यार्थियों की बात करूं तो आज का दिन आपके लिए बढ़िया है। थकान थोड़ी महसूस आपको होगी, बाकी वैसे कोई दिक्कत नहीं है। लकी अंक छह और लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। निवेश करिए। वृश्चिक के जातकों के लिए दिन ठीक है। स्वास्थ्य से संबंधित परेशानी दिखाई पड़ रही है। देवी के मंदिर में जाकर के गुलाब जल की शीशी अथवा इत्र की शीशी दान कराइएगा, इससे जरूर लाभ होगा। बाकी स्वास्थ्य में परेशानी है। आज आपको नजर लगने वाली है, खुद की भी नजर लग सकती है, दूसरों की भी नजर लगेगी। कार्यक्षेत्र में छोटी मोटी बाधाएं परेशानियां आती रहेंगी। यूं समझ लीजिए कि आज का दिन आपके कार्य में रोड़े अटकाने वाला है। शांत रहना होगा पहले तो। नौकरी पेशा व्यापारी वर्ग दोनों को सावधानी के साथ आगे बढ़ना है। बाकी अच्छी बात क्या है, आत्मविश्वास आपका बना रहेगा। पूर्व से चला कोई आ रहा कोई विवाद था उससे आपको मुक्ति मिलेगी। रोजमर्रा के कार्यों में जो भी रुकावटें बाधाएं परेशानी आ रही थी वो भी कहीं ना कहीं आज यथावत रहने वाली है। वाणी पर नियंत्रण रखिए। व्यापारी वर्ग के लिए साधारणतः ठीक कहूंगा, नौकरी में अगर ट्रांसफर इत्यादि की सूचना मिल गई है तो वो रुकेगी नहीं, फिर तो होने की संभावना है। हड़बड़ी में चोट चपेट लग सकता है, वाहन बहुत सावधानी के साथ चलाइएगा। कुल मिलाकर के दिन को मैं बहुत अच्छा नहीं कहूंगा और विद्यार्थियों के लिए भी आज मेहनत के अनुकूल सफलता दिलाता नहीं दिखा रहा है दिन।
हाँ, जो लोग बैंकिंग फील्ड से जुड़े हुए हैं उनके लिए दिन अच्छा है। लकी अंक आपके लिए आज चार है और लकी कलर आपके लिए आज ब्राउन। निवेश आप ना करें। धनु के जातकों की बात करें तो दिन का पूर्वार्ध अच्छा है, दिन के उत्तरार्ध में थोड़ी परेशानी है। आज प्रातःकाल पितरों के नाम से ब्राह्मण को कुछ द्रव्य दक्षिणा दान कराइए, इससे आपको जरूर फायदा मिलेगा और आज के दिन का आप फायदा भी उठा सकेंगे। प्रसन्नता मिलेगी, संतुष्टि भी महसूस होगी, पर एक अज्ञात भय पूरे दिन आपको परेशान करेगा। आंख बंद करके भरोसा मत करिएगा। इन्वेस्टमेंट से संबंधित कोई कार्य कर रहे हैं तो बिल्कुल भरोसेमंद व्यक्ति पर ही भरोसा करिएगा और खर्च पर अपने नियंत्रण रखिएगा। व्यापारियों की बात करूं तो कार्यस्थल पर उचित सहयोग न मिल पाने के कारण भी और वक्त पर सारे काम न बन पाने के कारण हो सकता है हानि का मुंह देखना पड़े। एक काम निपटे तभी दूसरे काम में हाथ डालिए। बाकी गोचर कुंडली की स्थिति को देखें तो पंचम का चंद्रमा जो कि क्रमशः केतु और शुक्र के नक्षत्र में होगा, मानसिक रूप से परेशान करने वाला है। प्रेम संबंध में भी उतार चढ़ाव की स्थिति देखने को मिलेगी। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में भी थोड़ी परेशानी है और सबसे बड़ी बात विद्यार्थियों के लिए आज कंफ्यूज रहेंगे, मन भटकेगा आपका। पढ़ाई में या तो कम लगे या इधर उधर की चीजों में समय ज्यादा जाने वाला है। लकी अंक आपके लिए आज दो और लकी कलर आपके लिए आज पर्पल है। निवेश आप ना करें, करते हैं तो जानकार की राय से। मकर के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज चतुर्थ में संचरण कर रहे हैं। क्रमशः केतु और शुक्र के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है। प्रातःकाल मध्यमा उंगली से काजल अपने नाभि के पास लगा करके स्नान से पूर्व करिएगा और फिर स्नान करिए, इससे फायदा मिलेगा, धनलाभ की स्थिति बनेगी। माता के स्वास्थ्य में अगर चिंता की स्थिति थी तो उसमें थोड़ी राहत आपको देखने को मिलेगी। कोई अच्छी खबर माता से संबंधित मिल सकती है, मित्र की ओर से भी कोई अच्छी सूचना मिल सकती है। बाकी माता पिता की सलाह लेकर के कोई काम कर रहे हैं तो ज्यादा अच्छा होगा। माता पिता के को लेकर के मन में कोई शिकायत है तो शिकायत को भूलिए और आगे बढ़िए। बाकी आलस्य से बचना होगा। थोड़ी थकान आज आपको महसूस होगी, पर आलस्य से पूरी तरह से बचिए, इससे आपको नुकसान हो सकता है। परिवार के सदस्यों के साथ अच्छा समय बीतने वाला है और जरूरत पड़ने पर परिवार के सदस्यों से मदद भी आपको मिलेगी। व्यापारियों की बात करूं तो योजनाबद्ध ढंग से आपको काम करना होगा और प्रेम संबंध की यदि बात करें तो यहाँ मतभेद के आसार साफ दिख रहे हैं। विद्यार्थियों को जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, जल्दबाजी में गलत कदम उठेगा। कोई बड़ा परिवर्तन करने की सोच रहे हैं तो ना करें। और स्वास्थ्य में थोड़ी परेशानी है, मामूली बदन दर्द, सिर दर्द की शिकायत दिख रही है। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज क्रीम है। निवेश आप जानकार की राय से करें। बात कुंभ की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज तीसरे का संबंध, क्रमशः केतु और शुक्र के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण।
आज प्रातःकाल गाय को हरा चारा खिलाइएगा और साथ ही साथ सफेद रंग का वस्त्र धारण करिए। गोचर कुंडली की स्थिति आज पूर्णतः आपके पक्ष में है। दिन बेहद श्रेष्ठ है। दिन की शुरुआत से लेकर के दिन के अंत तक हर तरह से दिन बहुत अच्छा है और यूं समझ लीजिए जो भी कार्य आप हाथ में लेंगे सभी कार्य आसानी से बनते चले जाएंगे। आसपास के लोग भी आपके लिए पूरी तरह से आज सपोर्ट करने वाले स्थिति में हैं। कोई बड़ा फैसला करना है तो आज कर सकते हैं। लाभ के योग और हर नजरिए से दिन बेहतर है। कोई योजना आपके मन में है जिस पर काम प्रारंभ करना है, कर सकते हैं। कोई बड़ा परिवर्तन करने की सोच रहे हैं वो भी करिए, दिन अच्छा है। कोई मीटिंग है, किसी से मुलाकात करनी है, अचल संपत्ति जैसे मकान, भूमि, प्लॉट से संबंधित कार्यों को करने के लिए दिन अच्छा है। किसी रिश्तेदार से मुलाकात करनी है, अच्छा है। बस इतना ध्यान रखिएगा आज किसी को धन उधार मत दीजिएगा। बहस और विवाद से जितना हो सके दूर रखिए अपने आप को। दाम्पत्य जीवन आपका सुखमय दिख रहा है और स्वास्थ्य में भी कोई विशेष परेशानी नहीं है। तो वहीं विद्यार्थियों के लिए भी आज का दिन बेहद खास। लकी अंक आपके लिए आज चार और लकी कलर आपके लिए आज ग्रे है। निवेश अवश्य करिए। बात मीन की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज दूसरे का संबंध क्रमशः केतु और शुक्र के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है। आज प्रातःकाल एक छोटे से पात्र में सौंफ डालिए और उसमें थोड़ा जल डाल लीजिए और उसके जल से अपने बाएं कान को धो लीजिए, इससे आपको फायदा मिलेगा। बाकी गोचर कुंडली की स्थिति को देखें तो आपके पक्ष में है। आपकी थोड़ी सी कोशिश आपको आगे बढ़ा बढ़ने में सहयोगी होगी। नई नौकरी के लिए प्रयास कर रहे हैं तो सफलता, करियर में अच्छे मौके मिलेंगे। सोचे हुए काम वक्त से पहले ही पूर्ण होते दिखाई पड़ रहे हैं। सफलता की राह में जो भी रुकावटें, बाधाएं, परेशानियां आ रही थीं वो दूर होंगी। दाम्पत्य जीवन सुखमय, जीवन साथी का विशेष सहयोग आपको प्राप्त होने वाला है। व्यापारियों को व्यापार में लाभ होगा। तो ही नौकरी पेशा लोगों के लिए भी आज के दिन को मैं बहुत अच्छा कहूंगा। आप ऐसे किसी फील्ड से जुड़े हुए हैं जहां विशेष रूप से वाणी का ही प्रयोग होता है तो वहां आज का दिन बहुत खास होगा। कामकाज में बस इतना ही ध्यान रखना है कि अति उतावलेपन से बचना है, इससे नुकसान होगा। प्रेम संबंध के मामले में दिन शुभ है। दाम्पत्य जीवन में मधुरता और विद्यार्थियों को सफलता, विशेष करके अगर कोई प्रतियोगी परीक्षा है, कोई इंटरव्यू इत्यादि है, सफलता अवश्य मिलेगी। लकी अंक आपके लिए आज छह, लकी कलर आपके लिए आज जामुनी है और निवेश आप अवश्य करें। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए आज आपके पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।